कि अगर चलिए दोस्तों इसमें देख रहे हैं कि एक्वेशन दिया गया है दो इकक्वेशन मील्टेनियसली लिनेर इकक्वेशन दिया गया है और यहां से क्या है कि का वैल्लू होगा जो यह सिस्टम ऑफ लिनियर इक्वेशन जो होगा इन्समाइट नमबर अप्वशन देखते हैं के माइनस one इन्टू x plus 1 minus minus 1 into y plus minus minus 1 into y y और 5 अगर side change करेगा तो यह sign क्या हो जाएगा minus 5 हो जाएगा और plus plus minus minus 5 तो यह क्या हो गया a1 यह हो गया b1 और यह हो गया c1 second में है k plus 1 into x यह क्या हो गया a2 1 minus k into y यह हो गया b2 और यह हो गया 3k plus 1 side change करेगा minus 3k plus 1 हो जाएगा और यह हो जाएगा c2 यह क्या हो जाएगा c2 दोस्तो a1 plus b1 plus a1 x plus b1 y plus c1 equal to 0 जो आप जानते हैं यह linear equation का form है और हमने इसको उस form में ले आया अब यहां से जो condition है सबसे पहले infinite number of solutions का condition लगाएगे और condition है a1 by a2 equal to b1 by b2 equal to c1 by c2 और यहां से हम k का value find out करेंगे और उसी k का value अगर इस equation में put करते हैं तो इस equation का infinite number of solution होगा तो हमें सिर्फ क्या करना है k का value निकालना है क्योंकि हमने infinite number of solutions का condition है उसको यहां बैठा लिया है चलिए k-1 by k plus 1 equal to minus 1 by 1 minus k equal to minus 5 by minus 3 k plus 1 आप यहां से इस दोनों को हटा सकते हैं इसको इससे compare करते हैं और इसको इससे compare करते हैं चलिए देखते हैं k-1 by k plus 1 equal to minus 1 by 1 minus k यह असान हो गया चलिए यहां से भी क्या करते हैं minus common ले लेते हैं तो यह क्या हो गया k-1 यह minus minus cancel हो गया and minus 1 चलिए यहां से भी क्या करते हैं minus common ले लेते हैं यह 1 k-1 हो गया और यह 5 by 3 k plus 1 हो गया यह मैनस मैनस cancel हो गया, अब cross multiplication कर देते हैं, यह बहुत ही आसान हो गया, cross multiplication क्या होगा, k-1 का whole square equal to 1, k-1, and यहां से करते हैं, 1 into, into दे देते हैं, आप समझ सकते हैं, into हम दे देते हैं, जिसे आप आसानी से समझ सकते हैं, नहीं तो बहुत समय क्या होता है, परिसानी होने लगत है, चले देखते हैं, यह k square minus 2k plus 1 equal to, यह क्या हो गया, k plus 1, and यहां से क्या गया, 3k plus 1 equal to 5k minus 5, अब आम क्या देख रहे हैं, k square plus 1 plus 1 cancel, k यहां से common कर लिए, k minus 2 equal to k, यह k से k cancel हो गया, k minus 2 equal to क्या हो गया, 1, इसलिए k equal to, k equal to क्या हो गया, 1 plus 2 equal to 3, यहां से देखते हैं, 3k minus 5k equal to minus 5 minus 1, minus 2k equal to minus 6, और k equal to 6 by 2, यहां से k का value 3, तो k का value 3 है, दोनों condition में आए, और इस तरह से हम क्या कह सकते हैं, कि k का value 3 है, और वो 3 अगर इस दोनों equation में put करते हैं, तो इस दोनों system of linear equations का infinite number of solution होगा, यह बहुत ही आतान है, और यह आतानी से उम्मीद है, आपको समझ में आ गया होगा, पहले इसके variable, इसके coefficient को find out कर लिए, a1, b1, c1 निकाली है, और उसके बाद a2, b2, c2 निकाली है, दोस्तों यह एक चीज़ याद रखेगा, यह जो equal to 5 है, इसको हम लोग इधर ले आते हैं, थाकि, आसानी, arrange करने में आसानी हो, आप देखें, यह इधर प्लस 5 था, हमने इधर ले आया है, और यह c1 अब क्या हो गया, मैनस 5 हो गया, यह इधर प्लस में था, यह पूरा सिस्टम को जब हम इधर ले आ, यह क्या हो गया, मैनस में और c2 का value क्या हो गया, मानस 3K प्लस 1, ठीक है, या direct भी आप कर सकते हैं, अगर यहां प्लस है, तो c1 क्या हो गया, मैनस 5 हो गया, अगर यहां POLस है दोनों, तो क्या हो गया C2 minus हो गया लेकिन जब arrange कर लेते हैं तो यह बहुत ही आसान हो जाता है तो उमीद है दोस्तों समझ में आ गया होगा और समझ में आ गया होगा तो दोस्तों आप subscribe करें और जादा से जादा view को बढ़ाएं और view कैसे बढ़ेगा जब आप इसे share करेंगे और जब share करेंगे तो सभी पो इसका फायदा होगा तो जो वीडियो बनाने का हमारा उदेश से वो पुरा होगा Thank you